हेलो एवरिवन, इस रो यानि के इंडियन स्पेस रिसर्च और्गनाइजेशन द्वारा सभी बच्चों के लिए कॉंपटीशन शुरू किया जा रहा है, इसको नाम दिया गया है ICC 2020, इस कॉंपटीशन में पहली क्लास से बारवी क्लास तक के सभी बच्चे कब ये क्विज होगी, कब ये इनका कॉंपटीशन होगा और ये कंप्लीट होने के बाद क्या मिलेगा, चलिए जानते हैं इसके बारे में, वीडियो को आप लास तक जरूर देखें, क्योंकि बहुत सारी जरूरी जानकारी आपको दी जाएगी देखिए जैसे इनका एक कंप्लीट एक नोटिफिकेशन है, एक करके इसको देखते हैं वर्तमान COVID-19 के चुनोती पूर्ण समय के दौरान, जब भोतिक रूप से बैठके और सभाएं लगबग असंबव है, इसरो ऑनलाइन के माध्यम से इसरो साइबर स्पेस प्रतियोगिताय का आयोजन कर, हमारे देश के बच्चों युवाओ को एकिकरत कर, उनकी समभाविद प्रतिवाओ को प्रदर्शित करने में हम अपनी भूमी का निभाने की योजना बना रहा है, तो इसमें आप देखें कि ऑनलाइन भागिधारी कॉम्पटिशन है, कक्षा 4 से कक्षा 8 के लिए मॉडल बनाने की कॉम्पटिशन है, प्रतियोगिता है, नौवी दस्वी के बच्चों के लिए ऐसे राइटिंग मिंग्स निभन्द प्रतियोगिता है, यह आप हिंदी या अंग्रेजी किसी में भी यह लिख सकते हैं, और 11 12 के लिए भी आपकी निभन्द प्रतियोगिता है, और एक अंत्रिक्ष प्रश्नोत्र प्रतियोगिता, इंग्लिश में भी आप देख सकते हैं, आपर अगर हिंदी में आपको दिक्कत हो रही हो तो, 9 और 10 के लिए देखें, आप ऐसे कॉम्पटिशन है, और 11 12 के लिए स्पेस क्विज भी होगी, बकिया आप या आगे देखें इसमें, यह सारा जो प्रोसेस है, यह आनलाइन होगा, और सबसे बड़ी एक इमपॉर्टेंट बात जो यहां पर देखने वाली है, यह वाली, आप देखिए क्या लिखावा है, भागेदारी के लिए कोई भी शु करना होगा, यह लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी आपको दे दूँगा, अब वहां से भी इसको देख सकते हैं, इस कॉम्पेटिशन के कुछ नियम है, रूल्स, रेगुलेशन हैं, एक कि करकी हम इसको देखते हैं, मैं हिंदी में आपको बता रहा हूँ, साथ में इंगल प्रत्योगिता हैं, जितना भी कॉम्पेटिशन हैं, यह इंडिविजूल इवेंट्स हैं, मतलब एक सिंगल पर्सन के गुरूप कॉम्पेटिशन नहीं है, घर में बैठे बैठे आप इसमें हिस्सा ले सकते हैं, कहीं आपको इदर उदर नहीं जाना, विशेश वर्ग इसमें मानी जाएगी, 2019 और 2020 में भी यह हुई थी, लेकिन तब अलग तरीके से हुई होगी, अब हम अभी की बात करते हैं, और अगर किसी ने उसमें अगर पार्टिसिपेट किया होगा, तो उसका जो कार्ड को इश्यू किया होगा होगा, अडेंटिटी कार्ड, उसको हम ले लेंगे यह, इसके अलाव आपको दिया हुआ है कि अगर 2020 का जो आपका अकेडमिक येर है, उसमें अगर आपका परिणाम मींस रिजल्ट आपका अभी नहीं आया है, तो यह माना जाएगा, यह अपने एक्जाम के लिए बात कर रहे हैं, ठीक हैं, नेक्स आएगा, इस प्रतियोगिता के लिए पंजी करा सकता है, या भाग ले सकता है, ठीक है ना, तो आप, कोई भी एक कैटिगरी हो आपकी, आप उसमें अपना रिजिस्ट्रेशन करवा लें, और आप अपना तो करें ही, साथ-साथ आपके अगर छोटे भाई-भाईन अगर हैं, उनका भी रिजिस्ट्रेशन आप इसमें जरूर करवा दें, क्योंकि ये सभी क्लासिस के बच्चों के लिए हैं, पांसो बच्चे चुने जाएंगे, और इनकी जो घोशना है, ये हमें इसमें मिलेगा, उनका जो नाम है, इसरो की वेब साइट पर आएगा, और आपको एक इंडिया की इतने बड़ा एक और्गनाइजेशन है, उसके साथ आपका एक नाम जुड़ जाएगा, उसके सेटिफिकेट में आपका नाम हैगा, यही अपने आप में एक बहुत बड़ा अचीवमेंट है, नेक्स्ट है, अन्य सभी प्रतिभाग्यों को इमेल के माध्यम से तो बागे दारी प्रमानपत्र प्राप्त होगा, means, जो पांसो जो चुने जाएंगे उनको तो इसमें प्रमानपत्र मिलेगा, ही मेंट असनना सेटिफिकेट मिलेगा, बाकी और जितने भी पर्टिसीपेंट्स हैं, उनको भी सेटिफिकेट मिलेगा, क्या क्राइट एकर प्रपिक क्या होगा यह भी सब आपको वेबसाइट पर मिलेगा आप कॉल भी इनको कर सकते हैं चलिए अब आगे देखते हैं अलगे-अलग क्लास के लिए क्लास क्लास 123 एनि फर्स सेकंड और थर्ड के लिए ड्राइंग कॉम्पटिशन है जैसा मैं आपको पहले बता दिया इसके आपको कुछ यह नियम यहां पर दिये हुवे हैं आप इस नियम को एक बार पढ़ ले अच्छे थे गो थू हो जाएं कि क्या इसमें दिया हुआ है मैं एक मोटा मोटा आपको बता रहता हूँ कि इसमें एथरी साइज का आपको पेपर लेना है वाइट कलर का या चार्ट पेपर भी अप ले सकते हैं ड्रॉइंग के लिए वाटर वैक्स या पैंसिल उनको कॉप योगा पो करना है अपना जो पंजी करन या नि जो रिजिस्ट्रेशन नमबर है वो उसके राइट हैंड कॉर्णर पे आपने लिखना है इसमें स्कूल का नाम ड्रॉइंग पेपर प्रतिभागी का नाम स्कूल का नाम लिखना है ठीक है तो इसको आप ध्यान में रखें बिल्कुल नेक्स्ट है प्रतिभागी या माता-पिता को ड्रॉइंग का स्पस्ट फोटो लेकर या स्कैन कर इस तोरो की वेबसाइट पर दिये गए लिंक का लिंक पर अप्लोड करना है मैं इस आपने जो ड्रॉ फाइल का नाम भी क्या होना चाहिए उसका जो रिजिस्ट्रेशन नमबर है ताकि इसली विजिबल हो फॉर्थ फिफ्ट सेवन एट्ट क्लास के बच्चों के लिए मॉडल मेकिंग है ये बड़े अच्छा रहेगा सभी बच्चों के लिए आप मॉडल्स बना सकते हैं साइ बेचेंगे ठीक है ना आपकी रिजिस्टर्ड मेल पर इनका टॉपिक आएगा और इस तोरह की वेबसाइट पर भी ये आ जाएगा तो इसलिए इमेल आइडिया वो दें जो रेगुलर आप यूज़ करते रहें कार्डबोर्ड कागज कपड़े चिपकने वाले टेप एक बग चार तस फोटो उसकी खीचनी है और मॉडल के बारे में लिखना है और फोटो आपने डालनी है ठीक है ना दो एफ और अकार के पेच ठीक है दो आपने उसमें फोटो डाल देनी है पेपर के उपरी दाएकोने में पंजी करण संख्या वही जैसा उसमें था रजिस्ट्रेशन नमबर लिखना है और बाकि आपने इसमें अपना नाम और स्कूल का नाम ये सब नहीं लिखना है ध्यान रखें इस बात को अपलोड करने वाली फाइल का नाम उसकी पंजी करण संख्या होगा ये सिर्फ पीडिएफ में जाएगा ये सिर्फ किसमें जाएगा पीडिएफ में नेक्स्ट है हमारा नाइन तेंथ के बच्चों के लिए ऐसे राइंटिंग कॉंपटिशन होगा ये इसमें क्या होगा इसका भी जो टॉपिक है आपको भीजा जाएगा मेल पर और वेबसाइट पर भी इस तो की जो वेबसाइट है इसमें आप लेंग्विज अपने चुन टाइबिंग नहीं करना आपने लिखना है अपने हैंड राइटिंग में एफ और शीट आपने यूज करनी है इसमें भी अपना पाटिसिपेंट का नेम स्कूल नेम फोन नंबर वगर यह सब आपने नहीं लिखना है इससे डिस्क्वालिफाई आप हो जाएंगे अप ध्यान रखें आप ऐसा ना करें बिल्कुल भी कि कोई भी आपको अगर टॉपिक मिला तो वह आपने गूगल पे सर्च कर लिया और यूट्यूब पे अपने सर्च कर लिया और उसको कॉपी पेस्ट आपने कर दिया यह सब पता चल जाएगा और आप क्या हो जाओगे डिस्क वालिफाई तो ऐसी गलती अपना करें जो भी लिखें अपना कंटेंट लिखें अपना ही आपका वो होना चाहिए इसके अलावा जो आपने ऐसे अपना लिखा है उसकी क्लियर फोटो आपने लेनी है या स्कैन करना है उसको स्कैन करने के लिए एप होता है कैम स्कै और उसको PDF में भी कनवर्ट करके आप सब्मिट करेंगे और उसका जो नाम है वही रिजिस्ट्रेशन नंबर आपने लिखना है आते हैं अब हम 11 12 में 11 12 का देको दोनों चीज़े होएंगी आपर ठीक है ना एसे राइटिंग भी है और क्विज कॉंपटिशन है 12 के बच्चों के लिए इसमें क्या होगा दा मोडालिटी ऑफ दा क्विज कॉंपटिशन शेल बी मेंचेंड इन डिटेल और इस रोपोर्टल इसके बारे में जो सारी जानकारी है वो इस रोगे पोर्टल पर अवेलेबल होगी और बेजानकारी इसमें नहीं है तो स्टुडेंट्स मैं आप सबसे यही कहूंगा कि आप इसमें अपना रेजिस्ट्रेशन जरूर करवाए और जो यह कॉंपटिशन है इसरो साइबर स्पेस कॉंपटिशन इसमें पार्टिसिपेट जरूर करें और सेटिफिकेट भ धर्ञेडियОस जरूर केला हो 그거 ल मा的 सेंगटिजन जरूर लेही कॉंप admir never ड़ती टyas करिए यह कंपर दों